Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज हम बात करेंगे fire hose pipe के बारे में। ये क्या होता है, कितने टाइप की fire hose होती है, किस किस मटेरियल से ये बनती है, इसकी मेंटेनेंस कैसे की जाती है, इन सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। ये भी हमारे फायर फाइटिंग इक्विपमेंट में शामिल रहता है। इसका भी एक इम्पॉर्टेंट रोल है फायर फाइटिंग में, तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो बेसिकली हॉस पाइप क्या होता है, ये वाटर सप्लाई के लिए यूज़ किया जाता है, पानी को एक से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। पहले क्या होता था, लोग कैसे फायर फाइटिंग करते थे, बकेट से करते थे, पानी को भर के फिर उसको आग पे डालते थे, तो क्या होता था, ये बहुत टफ होता था। तो उस इसलिए अब हॉस पाइप का यूज़ किया जाता है। हमको वाटर सोर्स से, हम वाटर सोर्स से उसे कनेक्ट करके फायर पे अप्लाई कर सकते हैं ईजीली, ठीक है। इसने फायर फाइटिंग को भी इजी बना दिया और टाइम भी बचा लिया है। अब हम डायरेक्ट वाटर जो है उस पर अप्लाई कर सकते हैं फायर पे, ठीक है। वाटर सप्लाई को इजी बना दिया है। अब हॉस कितने टाइप की होती है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए हॉस पाइप जो है वो दो टाइप के होते हैं, suction hose और delivery hose. ये दोनों टाइप के, दो टाइप के हॉस रहते हैं, suction hose और delivery hose. अब देखिए suction hose का क्या काम है। suction hose जो है वो वायुमंडल यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर का जो प्रेशर रहता है उससे भी कम प्रेशराइज करके पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक यानी वन, एक one place to another place तक पहुंचा देता है, ठीक है। इसमें क्या रहता है, इसका प्रेशराइज जो है, जो प्रेशर जो रहता है वाटर का वो थोड़ा कम रहता है अगर कंपेयर करें delivery hose से, ठीक है। तो suction hose का जो प्रेशर है वो कम रहता है और बाकी काम वही सेम है, वाटर का सप्लाई करना एक से दूसरी जगह। delivery hose की अगर हम बात करें तो delivery hose क्या है, वायुमंडल यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर से भी ज़्यादा प्रेशराइज्ड होकर वाटर को एक से दूसरी जगह सप्लाई कर सकता है, ठीक है। ये एटमॉस्फेरिक से ज़्यादा प्रेशराइज्ड रहता है, ठीक है। तो जो वाटर है वो ज़्यादा प्रेशराइज्ड होकर निकलता है तो आग को बुझाने में और ज़्यादा हेल्प मिलती है, ठीक है। ज़्यादा delivery hose का ही हम यूज़ करते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, delivery hose पंप जो रहता है, जहाँ से वाटर सोर्स है पंप, उससे कनेक्टेड रहता है, ठीक है, ठीक है। <clears throat> पंप की जो hydrant रहता है साइड से, उस साइड पे इसे कनेक्ट किया जाता है। पंप के थ्रू पानी को अग्निस्थल यानी कि फायर पॉइंट तक पहुंचाया जाता है। तो delivery hose और suction hose आपको समझ आ गया होगा। अब क्या है, delivery hose के भी सब पॉइंट है और suction hose के भी सब पॉइंट है, तो उसके बारे में आपको बता देती हूँ। सबसे पहले बात करते हैं suction hose के टाइप की, ठीक है। तो ये क्या रहता है, पार्शियली एम्बेडेड suction hose और फुली एम्बेडेड suction hose, दो टाइप की रहती है ये, ठीक है।
इसका क्या है, थोड़ा मटेरियल डिफरेंस रहता है, बाकी काम वही है। अब देखिए पार्शियली एम्बेडेड suction hose जो रहती है उसमें क्या होता है, टफ रबर लाइनिंग से ये मटेरियल से बना रहता है। टेम्पर्ड गैल्वेनाइज गैल्वेनाइज स्टील इसमें यूज़ किया जाता है, ठीक है। स्पायरल वायर भी इसमें यूज़ किया जाता है। इससे क्या होता है, ये इस हॉस को जो वाटर डिलीवर हो रहा है उसका वे इतना क्लियर होना चाहिए कि पानी को गुजरने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इतना उसका जो अंदर का वॉल रहता है इतनी चिकना इस तरह से मिला रहता है, ठीक है। वॉल जो है इसकी इंटरनल वॉल जो है वो किससे बनी होती है, रबर से इसका इंटरनल वॉल्स बनी रहती हैं, ठीक है। रबर का यूज़ हम करते हैं इसकी इंटरनल वॉल्स के लिए। रबर के साथ साथ किरमिच का भी इस्तेमाल इसमें किया जाता है। तो इन दोनों मटेरियल से ये पार्शियल एम्बेडेड suction hose बना रहता है, ठीक है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट है हमारा fully fully embedded suction hose. इसमें भी वही सेम है और मटेरियल चेंज है, बस इंटरनल थिक लाइनिंग का रहता है। ये स्पायरल वायर यूज़ किया जाता है। इसके भी इंटरनल वॉल जो रहती है वो रबर से बनी रहती है, ठीक है। और इसका क्या काम रहता है, ये भी वाटर को ईजीली फायर पॉइंट तक पहुंचाता है और as compare to partially embedded suction, ठीक है। तो इन दोनों का वही काम है, बस इनका मटेरियल जो है उनका उनमें थोड़ा सा डिफरेंस है। ये इंटरनल थिक लाइनिंग से लाइनिंग मटेरियल यूज़ होता है इसमें, और इसमें टफ रबर लाइनिंग यूज़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं delivery hose की। Delivery hose के टाइप्स क्या हैं, इसके दो टाइप रहते हैं मेनली, अनलाइंड और नॉन परक्लॉटिंग हॉस, ठीक है। अब देखिए अनलाइंड हॉस और नॉन पर क्लॉटिंग हॉस में क्या डिफरेंस रहता है।
देखिए अब अनलाइंड हॉस में क्या होता है, इनकी जो बुनाई होती है वो रैंप, जूट और हेम्प इन सब मटेरियल से बुना जाता है इसको, ठीक है। और इसमें क्या रहता है, प्लास्टिक और टेरेलिन भी यूज़ में लिया जाता है, ठीक है। ये जो हॉस है इसकी सिर्फ बनावट बताई गई है कि किस टाइप से ये बनाया जाता है, किस मटेरियल को यूज़ करके, ठीक है। और अगर हम नॉन पैराक्लॉटिंग की बात करें तो देखिए नॉन पैराकुलेटिंग हॉस जो है इसमें सिंथेटिक मटेरियल यूज़ किया जाता है, ठीक है। जैसे कि प्लास्टिक हो गया, टेरेलिन हो गया, नायलॉन हो गया, इन सब का मटेरियल यूज़ करके इस हॉस को बनाया जाता है। अब इसमें क्या होता है, ये वाटर अगर इसमें रह भी जाता है और अगर हम इसे रख देते हैं तो ये सड़ता नहीं है, ये वाला हॉस hose pipe, ठीक है। अब नेक्स्ट है हॉस रील।
देखिए हॉज रील हॉज क्या होता है, ये फिक्स्ड फायर फाइटिंग सिस्टम के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें क्या रहता है, ये ऑलरेडी वाटर सप्लाई से कनेक्ट रहता है, वाटर सोर्स जो है वहाँ से कनेक्टेड रहता है। ये बहुत ही ईजी रहता है यूज़ करने में। क्या होता है, इसे तुरंत लेके हम यूज़ कर सकते हैं। और हौज़ में क्या है, पहले उसे कनेक्ट करेंगे तब वाटर सप्लाई शुरू होगी। ये मेन सोर्स से कनेक्ट रहता है तो वाटर सप्लाई जो है डायरेक्टली इस पर आ जाती है, ठीक है। 19 मिलीमीटर्स इसकी लेंथ रहती है, ठीक है। ये एक ड्रम या एक व्हील टाइप का रहता है जिस पे ही लिपटा हुआ रहता है। देखिए हॉस पाइप जो है, I mean sorry hose reel, hose reel जो है वो उस तरीके का दिखता है, ठीक है। ये इस टाइप का व्हीकल व्हील टाइप का रहता है, इसके ऊपर ये लिपटा रहता है, वाटर सोर्स से कनेक्ट रहता है और अपन इसे डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात, ये आज सारी बात हो गई हॉस पाइप और हॉस रील के बारे में। So thank you.